बच्चों, आज आप मेरे साथ आपकी पाठ्यपुस्तक बसंत भाग तीन का पाठ अठारह पढ़ रहे हैं, जो कि आपकी पाठ्यपुस्तक का अंतिम पाठ है और एक कहानी है। कहानी का नाम है टोपी। बच्चों, इस टोपी कहानी का प्रथम भाग आप मेरे साथ पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं, जिसमें आपने देखा कि किस तरह से गवरैया को एक रुई का टुकड़ा मिल जाता है और उस रुई के टुकड़े से वह टोपी बनवाने का सपना देखने लगती है। बच्चों, गवरैया बहुत जिद्दी है, बहुत ही धुन की पक्की है। तो आइए देखते हैं इस कहानी में चिड़िया उस टोपी को बनाने के लिए क्या-क्या करती है। आइए देखिए, बस देखते जाओ अब कैसे बनती है टोपी। गबरैया रुई का फाया लिए एक दुनिया के पास चली गई और बड़े मनुहार से बोली, दुनिया भैया, दुनिया भैया, इस रूही के फाये को धुन दो। बच्चों, चूँकि उसे रुई का फाया मिला है, रुई के फाये से सीधे टोपी तो नहीं बन सकती। रुई के फाये से पहले कपड़ा बनाना होता है और कपड़ा बनवाने के लिए भी चिड़िया को बहुत मेहनत करनी पड़ती है। तो सबसे पहले वह रुई धुनवाने के लिए जाती है। जाती किसके पास है? दुनिया के पास, जो कि रुई धुनता है, और उस दुनिया से जाकर बोलती है, दुनिया भैया, दुनिया भैया, इस रुई के फाये को धुन दो। देखिए, दुनिया बेचारा बूढ़ा था, जाड़े का मौसम था, उसके तन पर बरसों पुरानी तार तार हो चुकी एक मिर्ज़ई पड़ी थी। मिर्ज़ई यानी एक रज़ाई पड़ी थी। वह कांपते हुए बोला, तू जाती है कि नहीं, देखती नहीं, अभी मुझे राजा जी के लिए रज़ाई बनानी है। एक तो यहाँ का राजा ऐसा है जो चाम का दाम चलाता है और ऊपर से तू भी आ गई फोकट की रुई धुनवाने। बच्चों, आप देखिए इस पैराग्राफ में जो दुनिया है वह कैसा व्यक्ति है। एक बूढ़ा व्यक्ति है, बूढ़ा व्यक्ति होने के साथ साथ बहुत गरीब है, जिसके सिर पर तार तार हो चुकी रज़ाई थी, यानी इतनी भरी सर्दी में उसने जिस रज़ाई में बहुत सारे छेद हो रहे थे उस रज़ाई को पहन रखी थी। तो जैसे ही चिड़िया उसको बोलती है तो दुनिया उसे क्या जवाब देता है? दुनिया जवाब देता है कि तू जा, अभी तो मुझे राजा जी के लिए रज़ाई बुननी है, और जो हमारे राजा हैं वो तो ऐसे हैं जो कि चाम का दाम चलाते हैं, यानी कि मुफ्त में काम कराते हैं, पैसे भी नहीं देते हैं, ऊपर से तू भी आ गई फोकट का रुई धुनवाने, फोकट की रुई धुनवाने, यानी फोकट का काम करवाने। उज्र ना करो भैया, उज्र यानी चिंतन ना करो भैया। गबरैया बोली, मैं तुम्हें पूरी उजरत दूंगी। उजरत, उजरत यानी मजदूरी दूंगी। इसे धुंधो भैया, आधा तू ले ले, आधा मैं ले लूंगी। देखिए चिड़िया कितनी बड़ी दिलदार है, उसे टोपी बनानी है, टोपी बनाने के लिए एक उसे छोटा सा रुई का टुकड़ा मिला है, और जब वो दुनिया के पास जाती है, दुनिया उसे बोलती है कि तू भी फोकट का काम कराने आ गई। तो ऐसे में वो क्या बोलती है कि आप चिंता मत करो, मैं आपको पूरी मजदूरी दूंगी। क्या दे सकती है वह छोटी सी चिड़िया? तो छोटी सी चिड़िया क्या करती है, जो रुई का फाया होता है उसमें से आधा उसे दे देती है और आधा खुद रख लेती है। दुनिया को अपनी ज़िंदगी में आज तक इतनी खरी मजदूरी कभी नहीं मिली थी। यानी जो दुनिया था, दुनिया बूढ़ा हो चुका था, लेकिन आज तक किसी ने भी इतनी अच्छी मजदूरी उसको नहीं दी थी। यानी कि सब लोग उससे मुफ्त में काम कराते थे या फिर काम करवाकर ढंग से मजदूरी नहीं दिया करते थे। सोलह आने में आठ आने की मजदूरी तो उसके लिए सपना थी। वह झट से तैयार हो गया। घर चौ घर चौ उसकी तांती बज उठी। उसने बड़े मन से रुई धुनी, लो उसे, उसमें से आधा दुनिया ने ले लिया, आधा गबरैया ने। फिर जब उसे मजदूरी भी अच्छी मिल रही है तो वो दुनिया बड़े मन से काम करता है और अच्छी तरह से रुई धुनकर आधा तो गवरैया को दे देता है और आधा खुद रख लेता है। तो बच्चों, जो वो दृश्य रहा होगा वो कुछ इस तरह से रहा होगा। आप देखिए, ये जो दुनिया है, दुनिया के पास में चिड़िया बैठी है और ये जो दुनिया है अपनी तांती से रुई धुनने लग रहा है। चलते हैं आगे, देखिए। इससे उत्साहित गवरा गबरैया एक कोरी के पास गए और कहने लगे, कोरी भैया कोरी भैया, इस धुनी रुई से सूत काट दो। कोरी कौन होता है? जो कि सूत काटने वाला, यानी कि सूत बनाने वाला होता है। उसके पास जाते हैं और उससे क्या बोलते हैं कि ये रुई मैं धुनवा लाई हूँ, अब आप मेरी रुई से सूत काट दो। कोरी की कमर झुकी हुई थी, उसके बदन पर धज्जी धज्जी हो चुका एक गुस्सा डाल रखा था। दुस्सा यानी मोटा दुशाला उसने ओढ़ रखा था, क्योंकि सर्दी का मौसम था, सर्दी से बचने के लिए कुछ तो पहनना ही था। और वह कैसा था दुस्सा, धज्जी धज्जी यानी जगह जगह से फट चुका था, जिसमें कि सर्दी रुकने की कोई संभावना नहीं थी। वह बड़ी अनिच्छा से यानी बड़ी बुरी मन से बोला, तुम लोग यहाँ से भागते हो कि नहीं? देखते हो, देखते नहीं, अभी मुझे राजा जी के लिए अचकन, राजा जी के अचकन के लिए सूत काटने हैं। यानी अभी आप देख नहीं रहे कि मैं राजा जी की अचकन यानी कुर्ते के लिए सूत काट रहा हूँ, मुझे फुर्सत नहीं है मुफ्त में मलार गाने की, यानी मेरे पास इतना समय नहीं है कि मैं अभी तुम्हें मुफ्त में कोई काम कर कर दूँ। भैया, इस मुल्क में सब काम क्या राजा जी के लिए ही होता है? गवरैया अचरज से बोली। इस मुल्क में यानी इस देश में सारे काम आप लोग राजा के लिए ही करते हैं। तो जो गवरैया थी वह बहुत अचरज से बोली यानी आश्चर्य से बोली, तू किस मुल्क से आई है, यानी कि तू किस देश से आई है? कोरी ने उसे आंख देखा, जानती नहीं यहाँ का चलन, कि तुझे नहीं पता कि यहाँ क्या होता है। खट मरे बरधा बैठ खाए तुरंग, यहाँ सब काम राजा जी के नाम पर और राजा जी के लिए होता है। राजा जी के लघुए भगुए भी तो बहुत हैं, इसी में उनका भी काम होता है। तो वो जो कोरी है वो उसे क्या बताता है कि हमारे यहाँ की जो स्थिति है वह इतनी बेकार है कि यहाँ सारा काम राजा जी के लिए होता है और राजा जी के लिए तो होता ही है, पर राजा जी के नाम पर जो राजा के आसपास जो उसके लोग होते हैं वह भी राजा जी के नाम पर अपना काम करवा ले जाते हैं। क्योंकि राजा जी का काम तो हम मुफ्त में करते हैं, बिना मजदूरी के करते हैं, लेकिन जो लघुए भगुए हैं यानी जो उनके आसपास के लोग हैं वो भी मुफ्त में अपना काम करवा कर ले जाते हैं। मुकरो मत भैया, हम तुम्हें माकूल मुआवजा देंगे। माकूल यानी जो आपका बन रहा है, मुआवजा यानी मजदूरी देंगे। गबरैया बोली, इसे काट दो, आधा तुम ले लो, आधा मैं ले लूँगी। आप देखिए जो अपनी गवरैया है वह कितनी दिलदार है। उसने रुई का फाया धुनवाया तो धुनने वाले को भी उसने आधी रुई दे दी और अब सूत काटने वाले के पास आई है तो उसे भी वह आधी मजदूरी दे रही है, आधी रुई दे रही है। कोरी भी तैयार हो गया। इतनी वाजिब मजूरी पर काम करना न करना मूर्खता होती, यानी कोरी को इतनी अच्छी मजदूरी मिल रही थी तो वो भी तैयार हो गया। तन्न तन्न करके उसकी तकली चरखी ताता थैया करने लगी। काफ़ी महीन और लच्छेदार सूत काट दिए उसने। चूँकि उसे मजदूरी अच्छी मिल रही थी, उसने भी बहुत मन से काम किया और बहुत मन से काम करने का नतीजा क्या हुआ कि जो आई वो महीन और लच्छेदार सूत निकल कर आई। चलिए आगे। कदम कदम पर मिलते कामगारों के सहयोग ने गवरैया को आगे बढ़ने के लिए उत्साहित कर दिया, उकसा दिया। इसके बाद वे दोनों एक बुनकर के पास गए और इसरार करने लगे, यानी उससे कहने लगे, बुनकर भैया, बुनकर भैया, उस कते सूत से कपड़ा बुन दो। देखिए गवरैया ने क्या करा, रुई का टुकड़ा लेकर रुई धुनवा ली, रुई धुनवाने के बाद में सूत कतवा ली, सूत बनवाने के बाद में अब कपड़ा बुनने के लिए वह बुनकर भैया के पास चली गई। देखते हैं आगे क्या होता है। बुनकर ने अगबग होकर देखने लगा, हटते हो कि नहीं यहाँ से, देखते नहीं, अभी मुझे राजा जी के लिए बागा बुनना है। बागा, बागा यानी जो सिर पर पहना जाता है वह होता है। अभी थोड़ी देर बाद ही राजा जी के कारिंदे यानी आदमी हाजिर हो जाएंगे। क्या लेने के लिए? बागा लेने के लिए। साब करे भाव तो चवाब करे चाकर, इतना कहकर बुनकर अपने काम में मशगूल हो गया, यानी कि लग गया। यानी बुनकर को भी यही लगता था कि सब लोग उससे मुफ्त में काम करा के ले जाते हैं राजा जी के नाम पर।
इसे बुंदे भैया, गबरैया ने साहस संजोकर कहा, हम सैंत मैत का काम नहीं करवाते। सैंत मैत यानी हम मुफ्त का काम नहीं करवाते। इसे बुन दो, आधा तू ले लेना, आधा हम ले लेंगे। बुनकर ने देखा कि सौदा बुरा नहीं है। सौदा कैसे बुरा हो सकता है? उसे कता कताया इतना बारीक, इतना महीन सूत मिल रहा है, वो भी पूरा आधा मिल रहा है। वह तैयार हो गया। सूत अपनी खींचकर ताना बाना पसार दिया। उसका करघा चलने लगा, ढरकी ढुलकने लगी। थोड़ी ही देर में उसने काफ़ी गफश और दवीज़ कपड़ा बुन दिया। गफश यानी घना बुना हुआ, दवीज़ यानी बहुत ही मोटा, बहुत ही सुंदर उसने कपड़ा बुन दिया। आधा उसने ले लिया और आधा इन्होंने। गबरैया ने तीन चौथाई मंजिल मार ली थी, क्योंकि अब उसका कपड़ा भी बन गया, अब तो उसे बस एक टोपी सिलवानी है। देखते हैं आगे क्या होता है। कपड़ा लिए दिए वह एक दर्जी के पास पहुंची। दर्जी क्या करता है? दर्जी कपड़े सिलता है। तो दर्जी भैया, दर्जी भैया, इसकी टोपी सिल दो, खिसकती हो कि नहीं यहाँ से? दर्जी रोष से बोला, यानी गुस्से से बोला, देखते नहीं राजा जी की सातवीं रानी से नौ बेटियों के बाद दसवां बेटा पैदा हुआ है। अब उस दस रतन के लिए मुझे ढेरों झब्बे सिलने हैं। दस रतन यानी दस पुत्रियों के बाद पुत्र हुआ है तो उसे क्या बोलेंगे? दस रतन। और उसके लिए मुझे ढेरों छोटे-छोटे कपड़े सिलने हैं। दर्जी ने माथे का पसीना पहुंचते हुए ठंडी आह भरी, कुछ देना न लेना भर माथे पसीना। यानी सब लोग यहाँ पर मुफ्त का काम कराने आ जाते हैं, कुछ देते तो हैं ही नहीं। हम तो भैया बेगार में कुछ नहीं करवाते। गबरैया बोली, इस बुने कपड़े की टोपी सिल दे, बल्कि दो टोपियां सिल दे, एक तू ले ले और एक हम लेंगे। बच्चों देखो, चिड़िया कितनी अच्छी है, गवरैया कितनी अच्छी है, हर जगह आधी मजदूरी देती जा रही है। अब टोपी सिलवाने आई है तो दर्जी को भी बोल रही है कि तू दो टोपियां बना ले, एक तुम रख लेना और एक हम रख लेंगे। मुंह मांगी मजूरी पर कौन मूजी तैयार नहीं होता, यानी कौन काम करने के लिए तैयार नहीं होता। कच्च कच्च उसकी कैंची चल उठी और चूहे की तरह सर्र सर्र उसकी सुई कपड़े के भीतर बाहर होने लगी। बड़े मनोयोग से उसने दो टोपियां सिल दी। बड़े मनोयोग से यानी बहुत ही मन से। मन से क्यों? क्योंकि उसको बहुत अच्छी मजदूरी मिल रही थी। जहां हमें अच्छी मजदूरी मिलेगी वहां हम बहुत ही मन से काम करेंगे। खुश होकर दर्जी ने अपनी ओर से एक टोपी पर पांच फूंदने भी जड़ दिए। पांच फूंदने यानी पांच तरह के उसने फूंदने लटका दिए। और बच्चों, लटकाने के बाद जो टोपी रही होगी वो कुछ इस तरह की रही होगी। चिड़िया की टोपी ऐसी रही होगी और इस पर इस तरह के पांच फूंदने उसने लटका दिए। फूंदने वाली टोपी पहनकर तो गवरैया जैसे आपे में ना रही, यानी उसको फूंदने वाली जब टोपी मिली तो उसको बहुत अच्छा लगा, बहुत खुश होने लगी। डेढ़ टांगों पर ही नाचने फुदक फुदक लगी गवरे को दिखाने, और वह बहुत खुश होकर नाचने लगी और गवरा को दिखाने लगी। देख मेरी टोपी सबसे निराली, पांच फूंदने वाली, कि गवरा देख मेरी टोपी कितनी सुंदर है, ऐसी टोपी तो किसी के भी पास नहीं है, और तो और इस पर पांच फूंदने भी लगे हुए हैं, वाकई तू तो रानी लग रही है। गवरे को भी आखिरकार कहना पड़ा, रानी नहीं राजा कहो मेरे राजा। गवरैया ऊंचा उड़ने लगी, अब कौन राजा मेरा मुकाबला करेगा। और उस टोपी को पाकर जो वो गवरैया थी वह बहुत खुश थी, खुद को राजा के समान मानने लगी थी। बच्चों, आप खुद ही देखिए कि गवरैया ने सोचा कि उसे टोपी पहननी है, टोपी के लिए उसे एक दिन सिर्फ एक रुई का फाया ही मिला, उस फाये को लेकर उसने कितनी मेहनत की और मेहनत करने के बाद उसके सामने कितनी सुंदर एक टोपी तैयार हो गई। टोपी पहनते ही उसके मन में एक नए हुलस ने जोर मारा, हुलस यानी प्रसन्नता ने, एक नई इच्छा ने जोर मारा कि क्यों ना इस मुल्क के राजा का भी एक बार जायजा लिया जाए, यानी राजा के पास भी एक बार जाया जाए जिसके लिए इतने सारे काम होते हैं। यानी गवरैया को लगा कि एक बार मुझे उस राजा के पास भी जाना चाहिए, राजा से मिलना चाहिए, जिस राजा के लिए ये सारी की सारी दुनिया, सारी की सारी प्रजा काम कर रही है, क्यों ना मैं उससे जाकर मिलूं, उसको देखूं एक बार। उड़ते उड़ते राजा के महल के कंगूरे पर जा बैठी। इसके बाद वह चिड़िया उड़ी और सीधे राजा के महल के कंगूरे पर जा बैठी। बच्चों, आज आपने मेरे साथ टोपी कहानी का दूसरा भाग पढ़ा, जिसमें आपने देखा कि वह चिड़िया कितनी उत्साहित थी, उसने जो सोच लिया वह कर कर मानती थी और किस तरह से उसने एक रुई के छोटे से फाये से अपनी टोपी तैयार कर ली और टोपी तैयार करने के बाद वह अपनी टोपी दिखाने के लिए राजा के पास जाती है। राजा के पास जब वह जाती है तो क्या होता है, आगे की कहानी हम अगले भाग में पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद बच्चों।